मुझे ना सबसे अच्छा जो लगता है वो सीजनल बिजनिस करना अच्छा लगता है सीजनल बिजनिस के फाइदे बहुत है फाइदे ये हैं कि एक तो वो एक सीजन में आता है जैसे आप देख सकते हैं साधियों का सीजन आता है फेस्टिवल सीजन आता है तो उस समय उस season को लेके एक business शुरू करने में ये फायदा रहता है कि उस समय उसकी demand इतनी ज़्यादा रहती है कि market में कितनी की दुकाने हों फिर भी हर किसी की एक अच्ची sale होती है online sale करने बालों का तो भाई बहुत ही अच्चा काम रहता है काफी अच्चा पैसा कमा लेते हैं तो आप एक season का business कर सकती है जो मैं आपको बताने वाला हूँ इसके साथ साथ मैं आपको manufacturer की detail भी दूँगा ये है राखी का business आपको पता है रक्षा बंदन आने बाला है और अच्चा बंदन पर काफी जादा जो demand होती है वो राखीयों की होती है लेकिन आप कहो कि की राखीया कैसे resale करेंगे कैसे उसमें profit कवाएंगे कैसे B2B wholesale का business करेंगे कैसे आप manufacturer से खरीदेंगे बहुत सारे confusion होंगे और आपको पता है जो राखीयों का season आता है वो एक दिन का पूरा program रहता है लेकिन राखीया पहले से बिगना शुरू हो जाती है और आपके लिए एक ऐसी unique राखीया लेके आँगा कि जिसमें आप देखोगे कि ऐसी राखी आज तक आपने कहीं नहीं देखी होगी एक creative idea आपके business को up flow पर ले जाएगा और अगर आपको traditional idea पर ही काम करते रहेंगे तो आपका up business down flow में चला जाएगा चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं इस वीडियो को अभी like कर दीजिए तो दोस्तो अगर आपको राकी खरीदनी है और वो भी राजिस्तानी style की राकीया तो आप G1 Handicraft से खरीद सकती हैं G1 Handicraft राजिस्तान की एक company है जो की Handicraft के items बनाती है और इनके पास जो rate मिलती है वो wholesale rate मिलती है ये single piece में deal नहीं करते आपको 100 piece 200 piece ऐसे लेने होंगे तो आप इनसे कैसे contact कर सकते हैं इनके साथ connect होके किस तरीके से business कर सकते हैं उसकी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको दूँगा पहली चीज अगर आपके पास पैसे हैं तो आप इनसे stock मगा के अपने पास रख सकते हैं और उसे market में supply कर सकते हैं दुकानों पर घूम घूम के रच्छा बंदन आने वाला है और काफी ज़्यादा sale होंगे ये product तो आप घूम घूम के दुकान वालाओं से अभी से contact करना शुरू कर सकते हैं और उनसे order ले सकते हो और उनको वो product दे सकती हैं इसके अरावा आपके पास पैसा नहीं है क्योंकि लॉक्डाउन की स्तती है COVID-19 के टाइम पर लोग घर बैटे रही हैं और पैसे हैं नहीं लोगों के पास तो ऐसी condition में वो लोग क्या करेंगे कैसे business करेंगे कैसे ये राखियों का business कर सकते हैं तो आप लोग क्या कर सकते हैं कि आप इनसे contact करिए और इनसे उन राखियों के photo वंगा लीजिए उसके बाद आप market में घूमिए market में लोगों को बोलिए कि ऐसे ऐसे sir ये हमारे पास राखियां हैं आप इनमें से select कर लीजिए order पर ये राखिया आपके लिए बन जाएंगी और उन्हें बताईए कि हमारी manufacturing unit राजिस्तान में हैं और इस तरीगे से उनसे contact करिए contact करने के बाद उनसे कुछ advance ले लीजिए order लेने के बाद जैसे उन्होंने 120 का order दिया और कुछ advance ले लीजिए पूरा पैसा ले सको तो अच्छी बात है पूरा अगर दे दें तो अच्छी बात है नहीं तो कोई बात नहीं advance ले लीजिए उसके बाद और लोगों से contact करिए उसके बाद जब आपके पास कुछ पैसा आ जाए तो आप इनसे product मंगा सकते हैं और उसके बाद product को supply करके उनसे पैसा लेके इनका payment कर सकते हैं तो इस तरीके से भी आप लोग काम कर सकते हैं एक होता है reselling business वो भी इनके साथ आप connect होके कर सकते हैं जैसे आप अपने दुकान वालों के दरोदर के जान पहंचान वाले हैं उनको एक group में add करिए ये आपको product दिया करेंगे आप उन product को अपने groups में अपने जान पहंचान वालों को share करना होगा और share करने के बाद आपको एक चीज़ ध्यान रखनी होगी जो G1 Handicraft वाले आपको rate देंगी wholesale rate उससे ज़्यादा में आपको product sale करना होगा जैसे कोई राखी 2 रुपई की दी जा रही है और उसके बाद आपको 3 रुपई की share करनी है अपने अगले network में अपने जान पहचान बालों को और जब वो order देंगे आपको तो आपको वो order लेगे सीधा G1 Handicraft आपको दे देना है वो आपके product को आपके नाम से सीधा आपके ग्रहाग तक पहुचा देंगे आपको अपने ग्रहाग से पहले ही payment ले लेना है क्योंकि ये अभी COD प्रोवाइड नहीं करते तो इस तरीके से इनसे आप connect होके अलगल हैंडिक्राफ्ट के item का business शुरू कर सकते हैं और इनके पास जाके भी आप लोग खरीच सकते हैं बहुत सारी लोग ऐसे सोचते हैं कि ये कहीं commission agent तो नहीं है क्या ये सच में manufacturer हैं तो उसकी सच्छा ही जानने के लिए आप इनके यहाँ पर जा सकते हैं इनकी manufacturing unit देख सकते हैं काफी boomants हैं जो इनके यहाँ पर काम करती हैं Times of India जो new channel है उन्होंने भी इनकी coverage की है आप सोच सकते हैं इतना बड़ा channel जब इनकी coverage कर रहा है तो आपको एक opportunity मिलती है कि एक ऐसी company के साथ connect होने की जिसके साथ आप मिलकर seasonal और traditional business कर सकते हैं इनके जो item है वो homemade item है सभी के सभी item ये लोग घर पर बनाते हैं तो आप इनके साथ एक बार जरूर connect होईए इनका जो whatson number है वो इस वीडियो के description में दिया है WhatsApp पर message करके इनके product को देखिए अगर आपको अच्छे लगें तो आप खरीदिए अन्यथा कोई बात नहीं लेकिन एक बार contact जरूर करिए आपको ये वीडियो कैसी लगी वो आप comment करके बता देना अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी हो तो like कर देना चैनल को subscribe करके bell बटन दबा देना ये वीडियो देखने लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद